नमशार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों कोई आशवाष ना हो तब ही देखना क्योंको दोस्तों आप शबी को बतादें कि आज शाम के पाँच बच कर 20 मिनट के उपरांत आप शबी के जुनकाल में जोबडी घटना होने वाली है देख अगर आप अपनी आँखों पर यकिन नहीं करेंगे जी हाँ दोस्टों हम आप शबी को बता दें कि आज कई है वीडियो आप शबी के लिए शबसे महत्पुन और शबसे खास वीडियो शाविद होने वाली है क्योंको दोस्टों इस वीडियो में कुछ यसे ही जानकारी है कुछ यसे हैं महत्पुन बाते हैं जिनने जानना आप शबी के लिए बेहत ही आउशक है और जो भी जातिक आज के इन शबी बातों को जान लेंगे आज के इन शभी महत्पुर्ण शब्दों को शमय लेंगे दोसों वो अपने जुनकाल में बिल्कुल है शबल हो जाएंगे और जो भी व्यक्ति आज के इस वीडियो को नजर अंदाज करेगा मीश करेगा नहीं देख पाएगा दोसों वो आने वाले शमय में उम्र भर है आज शाम के पांच बचकर बीश मेंट को ब्रांत कुछ ऐसी वड़ी धमा का आप शिवी के कुंडली में होने वाली है आप शिवी के जिन से आप शिवी का आने वाला भुष बिल्कुल ही बदल जाएगा जो आपने कभी शपने में भी नहीं सोचा था दोसों वे घटना अब होने जा रहा है जिया दोसों ये घटना आप शिवी को बिल्कुल ही रूला देंगी खुशी के आशुग आप रोक नहीं पाएंगे शी खुश कबरी आप शिवी को प्राप्त होने वाली है जिया दोसों प्रदोसों हमने आपको पहले ही का है कि इस वीडियो को बिल्क तादे कि इन बातों का ध्यान है आपको रखना बहुत ही आवश्यक है आप शुबी को बता दे कि आज की है वीडियो आप शुबी के जुनकाल करेंगे कोई एशी वीडियो नहीं है जिन से आपका इस देनिक दिंचरिया का वातार नहीं पता चलेगा दोस्तों इन से आने आवाले आपका पूरा भश ही बदल जाएगा जो उनकाल में आप कोई भी गलती नहीं करेंगे और जो भी दुश्मन आपके पीछे लगे हैं जो भी द्यत्ती लोग आपके पीछे लगे हैं आपके कारियों में बधाएं आपके कारियों में जो अरतिने डालती हैं जो आपको आगे बढ़ने नहीं देना चाते हैं जो आपको हमेशा आपके रास्तों में मुशिवत खड़ वाली है इनके अनुशार हम आपको कुछ यह से नियम बताने वाले हैं जिने अगर आप अपने जुनकाल में अपना लेंगे जिने अगर आप ध्यान से सुन लेंगे तो दोस्तों यकीन मानिए आप शुब की जुनकाल में आपकी एक दुनिया बन जाएगी जिने में दोस्तो आपको अपने जोनकाल की शारी शुक्ष युदाय प्राप्त होगी जिनकी आप कामना करते हैं जिने पाने के लिए आप बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं जिने पाने के लिए आप दिन रात शंकर्ष करते हैं दोसों के शारी चीजे अब आपके कदमों में होने वाली है जि दोसूं आक शिवी का जिवन धन्य हो जाएगा और दोसूं इन्हें प्राप्ट करने के लिए आपको आपको आज की इस वीडियो और दोसूंसुरुष लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्यांश देखना है कि दोस्तों आप शुबी को बता दे कि हमने बहुत शारी वीडियो में यह बात कही है कि आप वीडियो को अंत तक देखियेगा जेह दोस्तों कुछ लोग वीडियो को आदे जुरू देखके छोड़ देते हैं और बाद में फिर कमेंट करते हैं कि गुरु जी यह बात हमें शमज में नहीं तो दोस्तों आप शिवी को बता दें कि हर बातों का शमाधान इसमें है हर शवालों को जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा प्रंतु आपको करना क्या है अपने जिवनकाल के महत्मुल शमी मैसी थोड़ा शमय निकाल कर इस वीडियो को देना है और इन्हें ध्यांशी से देखना है इन्हें अच्छी तरीके शमजना है जियां दोस्तों तबी आप शारी शमशाओं का शमधान परात कर पाएंगी जियां दोस्तों शुप देखने शेही नहीं होगा दोस्तों आपको हर बातों को शमजना होगा कि गरहों की सती के शार्त आप आपको खौन से परविर्थन करना चाहिए केशी बदलाब आपको अपने जिवनकाल में अब करना चाहिए ताके दोस्तों जो भी मुश्यवत आपके शाथ पिछले कईश में से चर रहे हैं दोस्तों उनसे आपको मुक्ती मिल जाए और जो भी दुश्मन लोग आपको परिशान करते हैं आपके उपर एश्य क्रियाएं करते हैं जिन से आपको बहुत ज्यादा मुश्योवितों का शामना करना पड़ता है जिन से आपके कारी बंते-बंते भिगड़ जाते हैं। दोस्वं एक प्रकार्षे करें आपकी जिवनकाल की शारी शमश्याओं का शमधान आज के इस एक वीडियो में लेकर आये हैं। दोसों शारी बातें आपको बहुती विस्तार तरिकिशे हम बताने वाले हैं, तो दोसों वीडियो को अंत तक दिखना अब आपका दायत होगा, तो आई दोसों वीडियो को प्रार्म करते हैं, उशे पहले दोस्तों सरपर्थम जो भी मातालक्षमी के शच्चे भकते हैं दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरूर ही किजेगा और दोस्तों कमेंट बोक्ष में सच्चे मन शच्चे हिर्दे भावशीर जै माता दी जै शनिदेव जरूर लिखेगा दोस्तों आपके दिल से की गई एक फुकार दोस्तों देवकुड में बेठे शवी शवर के पास से लिजाएंगे तो दोस्तों सच्चे हिर्दे भावशी जरूर लिखेगा और चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब बिलकुल ही किजेगा कि दोस्तों इस चैनल ने बहुत शारे लोग जुड़े हैं जिनें हमारी उपर बहुत ज़्यादा बिश्वास है जिनें इश्वर के उपर बिश्वास है तो दोस्तों और आपको भी इश्वर के उपर विश्वार शे तो दोस्तों जरूड ही चैनल को सब्सक्राइब केजिएगा तो ऐधोस्तों बात करते हैं आपके जीवनकाल के शबशे महत्पुन विशे के बारे में जी हाँ दोस्तों दोस्तों आप शबशे को बता दे कि आपका जीवन पिछले कई शबशे में से बहुत गंबी रहुस्ता में चर रहा है पिछले कईश में से आप बहुत शारी कारियों को एक्षात कर रहे हैं जी यह दोस्तों और पिछले कईश में से आपको बहुत ज़्यादा मुश्यूवितों का शामना करना पड़ा है दोस्तों बहुत शारी बाते हैं आपके जूनकाल में जुड़े जिने अगर हम कहने लगजाएं तो दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा लम्बी हो जाएगी लेकिन दोस्तों सिधा और शरहर्षटों में कहें तो दोस्तों फिछले कईश में से आप थोड़ा सा परिशान चल रहे हैं कुछ लोग तो बहुत ज़्यादा परिशान चल रहे हैं लेकिन दोस्तों हम आपको बता दी कि इन परिशानियों के पीछे आपके उनकाल में इन दुखों के पीछे इन शकड़ों के पीछे तीन चीजों कहां थे जिहां दोस्तों पहला है कर्म, दूसरा है द्धित दिश्मन, दोस्तों तिश्रा है आपके इश्वर के प्रति लगाव। कर देते हैं जो कि दोस्वों आपको उनका खामयाजा बहुती बुरा भूत ना पढ़ता है और दोस्वों आप पिछले कईशिमें से यह देख भी रहे हैं तो दोस्वों अब आपको अपने जूनकाल में आज शाम से ही ये नियम क्यों पालन करने हैं और आज शाम से ही आपके जुनकाल में कौन सी गरहों के तिती बनने वाली है शब से पहले दोस्तों हम उनके विशे के बारे में बात करते हैं दोसों आप शिबी को बता दें कि आज शाम से आज शिबी के कुंडली में तीन बड़े गरहों का मिलनसार हो रहा है। शिबी को बता दें कि आज शिबी के कुंडली में दस्तक देने वाले हैं। माता लक्षमी का शाया तो आपके जुनकाल में पिछले कईशे में से चल रहे हैं। लेकिन दोस्तों आपके ही गलत आचरन के वजशे आपके ही गलत बहवार के वजशे आपको इनका शक्ती का हैशास नहीं हो पा रहा है। जी हाँ दोस्तों तो दोस्तों केशे आपको इनका हैशास होगा आखिर आप कौन शी गलतियां कर रहे हैं और आखिर अब आपको कौन शी कारी करने हैं। ताकि दोस्तों आपको मा का ये शक्ती का अभाश हो जाए और जो उनकाल में जो भी परिशानियों हैं जो भी शंकट हैं चाहे आपके करमों श्याय हो चाहे दुश्मन खड़े करे हो दोस्तों शबी के शबी दूर हो जाएंगे। जिहां दोस्तों शब से पहले दोस्तों आप शुबी को बता दें कि आज शाम से माता लक्ष्मी और वगवान शिंदेव आप शुबी के उपर प्रशन होने वाले हैं। कोई शमेशे आप बहुत ज़्यादा दुखी हैं और बहुत ज़्यादा शोच रहे हैं कि आखिर हमारे जुनकाल में शाक क्यों हो रहा है। जिनसे दोस्तों सनी के परखुब आप शुबी के जुनकाल में शमापत होने वाले हैं। शुनी का शुब फल आपको मिलने वाला है। तो दोस्तों यशे में आपको कौन शे बातों का विशेस ध्यान रखना है जिहां दोस्तों आप शबी को बता दें कि अब शे आपको अपने जुनकाल में कुस बातों का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा आवश्य होगा दोस्तों अगर आप इन बातों का ख्याल अपने जु भी परिशानिया है जो भी अर्चने हैं जो भी आर्थिक तंगया है दोसों वे शबी दूर होना निस्सिद है जिहां दोसों दोसों आप शबी को बता दें कि अब आपको अपने जुनकाल में करमों का जो प्लड़ रहा है उन्हें भारी ही रखना है जिहां दोसों और दोसों आपको इशे आशरन में जाना है जांशी आपके शोच में नकारत्मक शक्ती उत्पन हो जाए दोस्वों कहने का तात पर है आपके जुनकाल में जो भी एशिक रिकलाब हो रहे हैं जिनि में आपको लगदा है कि यहां कारे धर्म से जुड़ा नहीं है इनिमें हमारे करम खरा करने का जो है वो प्रण ले ले दोस्वों यही आपकी जुनकाल के शबशी बड़ा मंत्र होगा जिहां दोस्वों कोई भी चीज अगर आपके जुनकाल में आपको जहर के शमा लग रहा है और उस जहर को आप जानकर अपने अंदर रख रहे हैं तो दोस्वों यह आपकी जुनकाल की बड़ी गलती है तो दोस्तों अपने जुनकाल में आप इन बातों का ध्यान रखेगा शाथी दोस्तों हम आप शिप को बता दें कि अब गरहों की जो शुब इस्तिती बनने वाली है इनमें दोस्तों आपको कुछ बातों का ध्यान तो रखना ही होगा दोस्तों आप शुब को बता दे कि आपके शुकर गरह यश में मजबूद होने वाले हैं जिन से दोस्तों आप शिब की कुंडली में आज शाम से धन बैभाव एशो और आम मिलने वाला है जिहां दोस्तों शुंदरता आपकी बढ़ने वाली है दोस्तों शमाज में आपका अकर्शन ब बनने वाले हैं जिस जेतर में आपने पेशे इन्वेश्ट के थे दोस्तों उनमें आपको लाब के मोके खुलने वाले हैं यूँ कहें तो जोस्तों जो भी पेशा आपने इन्वेश्ट के हैं उनमें आपको दुगना लाब मिलने वाले हैं दोस्तों अब आपकी जिंदगी थोड़ा उंचे की तरफ जाने वाला है यानि कि दोस्तों एशोराम की जिंदगी अब आप जीने वाले है दोस्तों अब आपके चेहरे में एक अलग ही शुंदरता होगी आपके आँखों में एक अलग ही चमक होगी जो कि दोस्तों आपको आकरशन का केंदर बना देगा शमाज में आप जहां भी जाएंगे वहाँ पर शब लोग आपकी तरफ आकरशित होगा आप शिशलाही मांगेगा लेकिन दोस्तों आप शिवी को बता दे कि ये शब अगर आपके जुनकाल में हो दोस्तों आपको बिल्कुल ही किशी को गलत शलाह नहीं देना है अगर आपको लोग किशी कारी को लेकर पूछ रहे हैं किशी कारी को लेकर आपको शमान दे रहे हैं तो दोस्तों उन्हें भी आपका यही दायत होता है कि आप उन्हें अच्छी शलाही दें दोसों इन शे आपकी कर्मों का जो प्लड़ा है वह भारी होगा इसलिए दोसों हमने यहाबात पहली भी कहा आपको कि अब आपको बूरे कर्मों की तरफ नहीं जाना है जी हाँ दोसों शादि शाद दोसों आपको बता दें कि यश में जो शनिक इतती है आपके राशिश लाभाव में होने वाला है यानि कि दोसों अब आपको अति अनुशाशित यहाँ बनाएगा जिहां दोस्टों अब आप हर नियम को पालन करने की शक्ति आपके अंदर आएगी और दोस्टों शमेशे पहले आपको जिम्मेधारी तो देगा लेकिन दोस्टों अगर आप करम के शाथ चलेंगे तो दोस्टों उन जिम्मेधारियों में आप शबलता भी प्राप्त करेंग दोस्तों काम में देरी भले ही आपको देगा लेकिन दोस्तों एशा काम होगा कि दोस्तों वह इतियाज बन जाएगा जी है दोस्तों लेकिन एशे कामों में आप शाहज के शाहत आगे बढ़ते रहेगा कि दोस्वों पिछले कईश में से आपकी जुनकाल में बहुत शारी परिशानियां आई है दोस्वों बहुत शारी मुश्वपत आप शबे के जुनकाल में आई है लेकिन दोस्वों आपने उनमें कभी भी डगमगाई नहीं है दोस्तों आपने हर परिशानियों का शामना शाहस के शाथ किया है और दोस्तों यही शब चीजें हैं यही शब गुन है जो कि दोस्तों आपको शबी राश्यों से अलग बनाती है शबी राश्यों से बहतर बनाती है दोसों आपकी जुनकाल में अब शंगर्ष खत्म होने वाले हैं बहदर शंगर्ष के बाद अब आपको एशा इना मिलेगा कि दोसों समाज में आप जो है एक अलगी पहचान बना पाएंगे जिहां दोसों आप शिवी को बता दें जैसे दोसों मानो शमतकार्शी हो गई है लेकिन दोसों ये शब आपकी अच्छे कर्मों का फल होगा और दोसों आपकी अच्छे गरहों की स्थिती होगी जिहां दोसों इसलिए गरहों की स्थिती को बहतर बनाने के लिए यहां दोस्तों यह उपाय आप शिभि को अपने जुनकाल में कभी भी गर्णों की सित्थी खराप नहीं होने देगा और दोस्तों इनसे आपको गर्णों का भी शुबफल हमेशा प्राप्त होते रहेगा तो दोस्तों आपको कौन शे कारिकरना चाहिए ताकि दोस्तों बातों को अब आप बिलकोली ध्यान से शुनिएगा जिया दोस्तों जो लोग पैर घशीट कर चलते हैं उनका राहु खराब हो जाता है जिया दोस्तों अपने जुनकाल में अब आपको इन बातों का ध्यान रखना है कि जब भी आप चलते हैं घर्शे शुबा उटकर एक भी कदम चलते हैं या फिर कहीं भी आप नए कार की शुरुआत करते हैं दोस्तों एक प्रकार्श के हैं अपने जुनकाल में आप कभी भी कोई शुब कार करने चल रहे हैं तो दोस्तों पैर को घशीट कर नहीं चलना है दोस्तों इनसे राहु खराब हो जाता है और जो भी कार आप करने जा रहे हैं जो भी कार की शुरुआत करने जा रहे हैं दोसों वो कार विफल हो जाता है तो दोसों आपको राहों को वहतर बनाने के लिए ये बातों का ध्यान अपने रिनकाल में अब रखना ही होगा जे दोसों दुस्तरा जो चीज है वह है दोसों आप कहीं भी पानी विखराकर नहीं रखे लूएं दोस्वों पानी का शिधा तात्रेश चंद्रमा यह हैं। जुनकाल में बहुत शारी विपदाय आने लगती है नशिब का जो दोवार है वह बंध होने लगता है दोसों कपड़े की जैसे रोन गई तो दोसों आपके जुनकाल में एशे ही दुख के दिन आने लगते हैं तो दोसों इन बातों का ध्यान रखिएगा दोसों शाथी बहुत ज़्यादा प्रिशान करते हैं दोसों आप देखी रहे होंगी कि पिछले कईश में श्याप शुविक जुनकाल में बहुत शारी शे तांत्रिक किरियाएं भी लोग करवा रहे हैं जिनसे आपके उपर उनका बुरा अश्र देखने को मिल रहा है दोसों आप यह बा बिस्तर फेला हुआ रहेगा बिस्तर पर जो भी कपड़े है वो इधर के उधर रहेंगे चादर कहीं होंगी तक या कहीं होगा दोसों शे बिखरे हुए रहने शे दोसों राहू और शनी ठीक फल नहीं देती हैं तो दोसों इनका अब ध्यान रखना है गरहों की तती को आपका खराब हो जाता है यानि कि दोस्तों क्रोध में भी आपका मंगल खराब होता है और चीक कर भूलने से शनी भी खराब होते हैं दोसों आप इन बातों का जरूर ही ध्यान लगें हर बातों को नरम लहजे से बात करें खासकर दोसों जब आप कोई नया काम की बात कर र कि आपको अब गुरु गरा को अच्छा बना कर रखना है तो दोसों हमेशे अपने घर के बुजरूं का आपको शमान करना है घर में जो भी बड़े लोग है उनका आपको आदर शमान करना है उनका अशिरबाद लेना है दोस्वों इन से आपके गुरू तो अच्छा होगा ही, शाथि आपके घर में शुक्रसमर्दी बढ़ेगी, कारियू में शुफलता बढ़ेगा, शाथि दोस्वों इन से धन की जो आवग है वो अभी बढ़ता है, तो दोस्वों इन बातों का ध्यान रखें। शादी शाद दोस्तों बुद्ध और गुरु को एक शाद अगर आपको खुश करना है एक शाद उनेव प्रशन्ने करना है तो दोस्तों अपशद बोलने शी आपको बचना होगा गालियां देने शी आपको बचना होगा इनसे दोस्तों ये दोनों ही गरद एक शाद खराब ह यह जाते हैं यदि आप किशी को गाली के देते हैं या फिर गाली के शौकीन है तो दोस्वों बुढ़ापे में भी विस्तर पकड़ने के लिए आप तयार रहें दोस्वों बहुत शारी शमज़ाएं आपके यह दो शब्द दे सकती हैं तो दोस्वों अभी शे आप ध्यान बढ़ेंगे, दोस्वों बहुत शारे चीज आपके कुछ उपाय को करने से भêtre बिन जाएंगे, घरों के जित्ती तो आपको शाथी शाथ बहुती उत्तम रहेगा, घरों का अच्छा फल भी आपको मिलता रहेगा, तो दोस्वों आपके शुकर और शनिकी स्तती बहुती मजबूत है और दोसों इन्हें आपको मजबूत बना कर ही रखना है। जुड़कर ही रहना है जिए दोस्तों पुजापाट से पहले आपको कुछ बातों का शंकल्प लेना है जिया दोस्तों संकल्प लेने की बिदी हम आप शेभी को बता दी कि हमारे हिंदू शास्त्रों के नुशार की शिभी कार की शिद्धी के लिए की गई कोई भी पुजा या पिर नुष्ठान से शुरू करने से पहले, अनुष्ठान के शुरू करने से पहले ही शंकलप लिया जाता है, संकलप लेने के लिए गनेश जी की अस्थापना कर, हाथ में थोड़ा जल या फिर चावल लेकर आपको ये बोलना है, कि हे परम पिता, परिमेश्वर, मैं आपको लेना है, अपना गोत्र का नाम लेना है, ना आपकी पूझा पाठ जानता हूँ या फिर जानती हूँ, मैं तो आपके द्वारा दी गई, बुद्धी से यथा शमय, यथा शक्ति जो भी पूझा कर रहे हैं वह नाम बोलें, पूझा पाठ कर रहा हूँ, हे परमपिता परमेश्वर इसमें कोई गलती हो तो शमा करें और मुझ पर और मेरे परिवार पर अपनी किरपार्दिष्टी बनाई रखें दोसों यहां शंकल अगर आप पुझा पाट करने से पहले लेंगे तो दोसों आपको तो दोसों आपके शारी कश्ट शारी पिडाएं शमापत हो जाएँगी तो दोस्वो बिल्कुल ही अप इन बातों का ध्यान रखेगा दूस्तों अगर मंचाही नोकरी आपको नहीं मिल रही है घर में शंकट भूझ जजयादा चल रही नोकरी पर भी इस दिन अपने घर के मंदीर में पीले रंके गनपती जी के परतिमा लाएं और फिर भगवान के चरुण में शापू धलते की पांच गांट चढ़ाने चाहिए जिन दोसों आप शिवी को बता दें कि इसके बाद भगवान श्री गनेज जी के आगी श्री गनगनपते नमा इस मंत्र का 108 पार आपको जाप करना है और 108 दुर्वा ले दोस्तों आपको बता दे कि इस पर हल्दी लगा कर श्री गजाव कत्रम नमो नमा इस मंत्र का जाप करते हुए दुर्वा ग्रेश जी को चड़ाते हुए आप शबी पूजा करें दोस्तों आपकी शारी मोनोकामनाएं शिगरी पूरा हो जाएंगी और घर की शारी बताएं खत्मों की नोकरी में वैपार में जो भी शंकट हैं वे शारी खत्म हो जाएंगी आर्थिक शमशाय बिन से श्रमाप्त होती है तो दोस्तों यह उपाय आपके लिए बेहत ही लापक